पॉलिनोमियल चैप्टर का हमने पिछले वीडियो में जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ा था। इस चैप्टर में हम एक क्वेश्चन करने जाते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है find the zeros of the polynomial x square minus three and verify the relationship between the zeros and the coefficients. ये हमारे पास क्वेश्चन है। सबसे पहले जो है मेरा जो पॉलिनोमियल है, जो है इसको मैं पी एक्स से डिनोट कर लेता हूँ, वो है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। यहाँ से मैं इसको x square minus under root three का स्क्वायर लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ, क्योंकि अंडर रूट थ्री का अगर मैं स्क्वायर करूँगा तो वो आपको थ्री ही देखने को मिलेगा। यहाँ से आपको एक फॉर्म बनता हुआ दिख रहा होगा, वो फॉर्म है क्या? A square minus B square, जिसकी जो वैल्यू होती है वो हमेशा आपको ए प्लस बी और ए माइनस बी देखने को मिलती है। ये एक आइडेंटिटी है जो आपको याद करनी पड़ेगी और करनी ही चाहिए। अब जो है आगे बढ़ते हुए मैं इस पर्टिकुलर आइडेंटिटी को इस क्वेश्चन में यूज करने जा रहा हूँ। यूज करने के बाद मुझे यहाँ से दो चीज़ मिलेंगी, एक मिलेगा x minus under root three और एक चीज़ मिलेगी मुझे x plus under root three. दोनों चीज़ मुझे देखने को मिलेंगी। जब मैं इनको जीरो के बराबर इक्वेट करूंगा, मतलब क्या, आगे बढ़ते हुए मैं जब इनको इक्वेट करूंगा किससे, x minus under root three और x plus under root three को इक्वेट करता हूँ जीरो से, तो मुझे x की दो वैल्यू मिलती है। x की वैल्यू मिलती है अपन को, एक मिलती है अंडर रूट थ्री और एक मिलती है मुझे माइनस का अंडर रूट थ्री। ठीक है, तो एक जो वैल्यू है यानी कि लेट एक जो रूट जो हमेशा मानता था, एक होता था अल्फा और एक होता था बीटा। यहाँ से अल्फा मैं मानता हूँ कितना, अंडर रूट थ्री आया, और जो बीटा आया मेरे पास वो आया minus of under root three. इनके बीच में जो रिलेशनशिप है polynomials का, उसको मुझे वेरीफाई करना है कॉफिशिएंट और जीरोस के बीच में। जैसे कि मुझे पढ़ा है कि सम के बारे में पता है मुझे कुछ चीज़ें कि सम ऑफ रूट्स निकालेंगे पहले, सम ऑफ जीरोस जो बोलता हूँ मैं इसको, जीरोस जो है वो निकालूंगा, वो होता है alpha plus beta. Alpha plus beta की वैल्यू जो है वो हम यहाँ से उठाएंगे, यहाँ से कि अल्फा की वैल्यू है अंडर रूट थ्री, बीटा की वैल्यू है minus of under root three, दोनों को ऐड करेंगे, under root three plus minus of under root three, तो फिर यहाँ से मुझे देखने को मिलेगा कि प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, जीरो। उसी तरीके से अल्फा और प्लस बीटा की एक और वैल्यू मुझे देखने को मिलती थी कॉफिशिएंट्स के फॉर्म में, पिछले वीडियो में याद कीजिएगा, minus of b upon a. तो फिर यहाँ से मुझे देखने को मिलता है कि अगर मैं पर्टिकुलर इक्वेशन लिखता हूँ, जैसे मेरी इक्वेशन क्या है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है, तो यहाँ से कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को मैं ए बोलता था जिसकी वैल्यू है वन, जो बी वाला टर्म है इसका एक्स का कोएफिशिएंट था वो है नहीं तो उसको मानेंगे जीरो, और जो सी है जो कांस्टेंट टर्म है उसकी वैल्यू है माइनस थ्री। ये तीनों वैल्यूज मुझे देखने को मिलेंगी जिनको मैं पुट करूंगा, मतलब minus of b upon a, b कितना है जीरो अपॉन ए कितना वन, जो मुझे देखने को मिलेगा जीरो। यहाँ से और यहाँ से दोनों जगह से मुझे वैल्यू सम की जो देखने को मिल रही है जीरो मिल रही है, यानी कि दोनों वैल्यू क्या है भाई, सेम है। आगे बढ़ते हुए मैं निकालूंगा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। क्या निकालूंगा, प्रोडक्ट ऑफ।
प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की अगर मैं बात करता हूँ वो होता है आपके पास alpha into beta. Direct value निकालेंगे, अल्फा की वैल्यू कितनी थी अंडर रूट थ्री और जो मेरी बीटा थी उसकी वैल्यू कितनी थी, उसकी वैल्यू थी आपके पास minus of under root three. दोनों को मल्टीप्लाई करने पे under root three under root three आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आपको देखने को मिलेगा माइनस थ्री। उसी तरीके से एक और मेथड से अगर मैं चाहूँ तो alpha into beta equals to क्या देखने को मिलता था, सी अपॉन ए देखने को मिलता था। यहाँ से अपन ने क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। क्या है सी की वैल्यू माइनस थ्री है अपॉन ए की वैल्यू कितनी है वन, जो आपको देखने को मिलेगी माइनस का थ्री के बराबर। तो फिर यहाँ से दोनों मेथड से जो मेरे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस हैं वो बराबर आए हैं और दोनों मेथड से सम ऑफ जीरोस भी थे वो दोनों बराबर आए थे। Hence the relation is verified, hence the relationship is verified, जो मुझे करनी थी। और अलग टाइप के क्वेश्चन हम अगले वीडियोस में करने वाले हैं।